यह जगत सारा क्षणिक है और आत्मा एक नित्य है। आत्मा का अनुभव बस एक मात्र नित्य है। चैतन्य स्वभावी भगवान आत्मा अनादि अनंत शुद्ध चैतन्य मात्र है, ज्ञान मात्र है। मैं शुद्ध चैतन्य मात्र, ज्ञान मात्र भगवान आत्मा हूँ। प्रति समय यह जागृति बनी रहे। इस जागृति का नाम धर्म है। देह की प्रत्येक क्रिया के काल में और विकल्पों के बहते प्रवाह के काल में ज्ञानी को प्रति समय यह जागृति रहती है कि मैं चैतन्य तत्व इस देह की किसी भी क्रिया में और विकल्पों के बहते प्रवाह में कहीं भी मिला नहीं हूँ, ऐसा शुद्ध चैतन्य तत्व मैं हूँ। प्रति समय स्वयं की शुद्ध चैतन्य सत्ता का बोध आत्म जागृति ही धर्म है। चैतन्य तत्व के स्वसंवेदन प्रत्यक्ष निर्विकल्प अनुभूति होते ही चैतन्य तत्व की सुमेरु पर्वत के समान अडिग यथार्थ श्रद्धा होती है। जैसे पूर्व में अनंत ज्ञानियों के द्वारा समझाने पर भी मिथ्यात्व का अभाव न हुआ और सम्यक्त्व की प्राप्ति न हुई, क्योंकि स्वयं की ही योग्यता नहीं पकी थी। अनंत तीर्थंकर परमात्माओं का बोध पाकर भी मिथ्यात्व मिटा नहीं। जिस प्रकार से ज्ञानी का बोध पाकर भी मिथ्यात्व छूट नहीं जाता, ऐसे ही चैतन्य तत्व की यथार्थ श्रद्धा होने पर, सम्यक दर्शन होने पर, अज्ञानियों द्वारा यदि कितना भी समझाया जाए कि ये देह तेरा है, ये देह के संयोग तेरे हैं, तो भी सम्यक दृष्टि ज्ञानी धर्मात्मा का सम्यक दर्शन छूट नहीं जाता। सार यह है कि कोई भी किसी का मिथ्यात्व छीन नहीं सकता और कोई भी किसी का सम्यक्त्व छीन नहीं सकता। मिथ्यात्व का व्यय स्वयं के पुरुषार्थ से हुआ है। अपूर्व अनुभूति के बल पर ऐसी यथार्थ श्रद्धा हुई है कि मैं चैतन्य तत्व हूं। अब इस श्रद्धा को कोई डिगा नहीं सकता।
और उस समय जगत में तुम्हें कहने वाले, समझाने वाले, पलटने वाले बहुत से लोग मिलेंगे, मगर तत्व की यथार्थ श्रद्धा होने पर अब वह मार्ग से विचलित नहीं होता। मार्ग से विचलित नहीं होने का अर्थ यह नहीं है कि जड़ हो जाता है। मार्ग से विचलित न होने का अर्थ है कि उसकी श्रद्धा इतनी यथार्थ हो गई है कि अनुभव के प्रमाण से अब कोई उसे मना नहीं सकता। जड़ हो जाता है व्यक्ति ये सुनकर के, इसलिए परम कृपालु देव ने उसे शुष्क ज्ञानी कहा, परम कृपालु देव ने उसे क्रिया जड़ कहा, जो एकांतवादी हो जाता है। जड़ की क्रिया में ही धर्म मानता है, और जो पुद्गल है ऐसा जो क्षयोपशम ज्ञान, जो जड़ है, अचेतन है, जो ज्ञेयों की श्रेणी में समयसार में कहा है, ऐसा क्षयोपशम ज्ञान उस जड़ता में अज्ञानी अटक जाता है, मगर निश्चय यथार्थ नहीं हो पाता कि जो अनुभव प्रमाण से ही सिद्ध हो सकता है, और सिद्ध करे भी किसके सामने। इसलिए निर्विकल्प अनुभूति का प्रमाण नहीं दिया जा सकता। इसलिए आज तक जितना विवाद निर्विकल्प अनुभूति के बारे में हुआ है, अध्यात्म के ग्रंथों को पाकर के उतना विवाद अन्य कहीं नहीं हुआ। आत्मा की अनुभूति इन्हें हुई है या नहीं हुई, यह ज्ञानी है या यह अज्ञानी है, यह सम्यक दृष्टि है या यह मिथ्या दृष्टि है, पराये को जांचने के चक्कर में ही स्वयं के परिणामों को जांचना रह गया। दूसरे की ओर उंगली दिखाते दिखाते यह भूल ही गया कि मेरे में भी अनंत दोष है। अभी अभी कबीर ने कहा है न, मैं बुरा देखता हूं मगर पाता हूं कि सबसे बुरा तो मैं हूं, मेरे में ही अनंत दोष है। इसलिए परम कृपालु देव भी कहते हैं न, मैं स्वयं ही दोष से भरा हूं, मैं पामी, पापी हूं, पामर हूं, मैं अनंत कर्मों से बंधा हूं, कर्म रथ से मैं मलिन हूं। ये ज्ञानी की निशानी है।
क्योंकि ज्ञानी के अंदर इतनी विनम्रता होती है, ज्ञानी के अंदर इतनी सहजता और सरलता होती है, तत्व के संबंध में कोई भी आशंका नहीं है, तत्व के संबंध में कोई द्विधा नहीं है। इसलिए तत्व की तो यथार्थ श्रद्धा है, मगर फिर भी लोक व्यवहार में, जगत में, पराये की संगति में जब आते हैं तो उस प्रकार से ज्ञानी व्यवहार करते हैं, मगर भीतर में चैतन्य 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 तत्व की ये जो यथार्थ श्रद्धा के बल पर ज्ञान की धारा बह रही है और उस धारा के कारण ही भीतर में वीतराग परिणति के बल पर कर्मों की निर्जरा होती है। ऐसा ज्ञानी दुनिया की दृष्टि में बिल्कुल ही बावरा हो जाता है, दुनिया की दृष्टि में बिल्कुल पागल हो जाता है। दुनिया उसे ज्ञानी मानने को तैयार नहीं होती। आज मुनिवर रामसिंह उस पागलपन के बारे में कहेंगे, आज मुनिवर रामसिंह पागल होने के लिए प्रेरित करेंगे। तो एक बार पागल हो जा, तो एक बार बावरा हो जा, तो एक बार हठीला हो जा, तो एक बार तेरी ऐसी दृढ़ श्रद्धा करके तो जगत के किसी भी प्रकार के विकल्प में फंस मत। तुझे जगत की ओर आकर्षित करने वाले निमित्त बहुत मिलेंगे, मगर सत्य तत्व यही है। ऐसी यथार्थ श्रद्धा, यही दीवानगी है, यही मस्ती है। एक बार यह चैतन्य तत्व मिलने के बाद में अब चाहे कोई भी कुछ भी कहे, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता। बहुत से साधकों को ऐसी तकलीफ होती है, परिवार में और किसी को यह मार्ग रुचिकर लगता नहीं, चैतन्य तत्व की पुकार सुहाती नहीं, क्योंकि इसमें करना कुछ भी नहीं है। इसलिए अकेले हो जाते हो तुम, इसलिए तुम्हें इस मार्ग में साथी संगी नहीं मिलते। मगर फिर भी निराश मत होना, यदि साथी संगी न मिले तो भी निराश मत होना। साथी संगी इस मार्ग में मिलेंगे ही नहीं, क्योंकि ये मार्ग जो है ये अकेले का मार्ग है। ये मार्ग है जहां पर से उदासीन होकर के, पर से दृष्टि हटा करके एकमात्र ध्रुव चैतन्य तत्व की ही रुचि। ऐसे चैतन्य तत्व की मस्ती के लिए आज प्रेरणा दे रहे हैं। 143वां ये दोहा है, इसे आज हम समझते हैं।
पाहुड दोहा 143। गहिलऊ गहिलऊ जणो भणई गहिलऊ मम करी खोहू, सिद्धि महापुरी पई सरई उप्पाडे वेणु मोहू। हे जीव, लोग तेरे को हठीला हठीला कहते हैं तो भले कहो, किंतु हे हठी तो क्षोभ मत करना। अर्थात लोग तेरे को हठीला कहे, इससे तो तेरे मार्ग को नहीं छोड़ना। ये ब्रैकेट में लिखा है। आगे कहते हैं कि तुम मोह को उख-, उखाड़ कर सिद्धि महापुरी में चले जाना। इसका दूसरा अर्थ नीचे लिखा है, घेला अर्थात पागल लोग तेरे को भी घेला पागल सा कहे तो इसी से तू क्षुब्ध नहीं होना। लोग कुछ भी कहे तो तो मोह को उखाड़ कर महासिद्धि नगरी में प्रवेश करना। गजब का ये बोध है। पागलपन सिखाया है, ऐसा कोई मुनि, ऐसा कोई बोध मैंने तो नहीं पढ़ा जहां सामने से ऐसी प्रेरणा देते हैं कि दुनिया भले चाहे तुझे पागल कहे, हठी कहे, जो कहे सो कहे, तो उसकी चिंता मत कर।
क्योंकि महावीर भगवान को भी लोग पागल कहते थे। जो गणित से हिसाब लगाते हैं उनके लिए महावीर भगवान पागल है। जो हिसाब करने वाला बनिया है उसके लिए ये हृदय की जो बात है उसे कवि पागल लगता है, क्योंकि कवि के पास में कोई गणित नहीं होता। कवि भावनाओं से निरूपण करता है और यहां तो कवि भी नहीं है, क्योंकि कवि जहां है वहां तो शब्द है, यहां तो मात्र अनुभूति है, और जहां अनुभूति है वहां ये दिखाई ही नहीं देता। इसलिए दुनिया तुम्हें पागल कहे सो भले कहे, मगर भीतर में सत्य की श्रद्धा हो और दुनिया चाहे जो कुछ भी कहे सो कहे। महावीर भगवान ने इतना धन, इतना वैभव ये सब छोड़ दिया। इसलिए मुनि के साथ में हम जो शब्द लगाते हैं ना, बेचारे मुनि, ये बेचारे ऐसा लगता है। इतना धन, इतनी संपत्ति और ये सब कुछ छोड़ दिया, ये बेचारे है, ये पागल है, ऐसा ही लगता है। मुझे एक घटना स्मरण में आई, बचपन में मैं ये घटना सभी को कहता था। एक आदमी मुंबई में चौपाटी पर अपनी गाड़ी में से उतरा और उसने गाड़ी में से एक बैग में से एक करोड़ रुपए बाहर निकाले और उसने कोट की जेब में से माचिस निकाल करके एक करोड़ रुपए को जलाने की तैयारी कर रहा था कि तभी वहां लोगों की भीड़ इकट्ठी हो गई। जो लोग इकट्ठे हुए उन लोगों ने कहा कि ये आदमी निश्चित रूप से पागल हो गया है, क्योंकि जो सारी दुनिया जिस रुपये के पीछे पागल हो रही है, यह व्यक्ति उन रुपयों को ही जला रहा है। मगर उस करोड़पति ने कहा कि पागल मैं नहीं हूं, पागल तो तुम हो, क्योंकि जो पागलों को देखने के लिए इकट्ठे होते हैं वे तो महापागल होते हैं। तुम जाओ अपना काम करो, मैं अपना काम कर रहा हूं। मगर लोगों ने कहा कि तू कुछ ऐसा काम कर रहा है जो साधारण नहीं है, इसलिए हमें आश्चर्य होता है कि तू ये क्या कर रहा है।
करोड़ों रुपये को तू जला रहा है। उसने फिर सत्य कहा। उसने कहा कि ये जो करोड़ों रुपये हैं ये सब दो नंबर के हैं, ये सब बेईमानी के हैं, और मुझे आज पता चला है यदि एक रुपये को मैं नहीं जलाऊंगा तो मुझे इनकम टैक्स वाले आएंगे, पकड़ेंगे और मुझे जेल में लेकर के जाएंगे। तो जब वो रुपये को जलाता है तो दुनिया की दृष्टि में ऐसा लगता है कि ये करोड़ों रुपये का धन जला रहा है, मगर जो जला रहा है उसके अंदर ही उसे पता है कि ये रुपये नहीं जला रहा, ये जो कल होने वाली जेल थी उस जेल को जला रहा है, क्योंकि ये दो नंबर का माल है। इसलिए ये दोनों की दृष्टि अलग-अलग है। दुनिया उसे कहती है कि ये पागल है जो रुपये को जलाता है। मुनिराज भी ऐसे ही है। दुनिया कहती है कि उन्होंने संपत्ति को छोड़ दिया, उन्होंने संपत्ति को नहीं छोड़ा, उन्होंने विपत्ति को छोड़ा है कि जो विपत्ति के कारण अर्थात जिनके विकल्पों में फंस करके स्वयं ही वो स्वरूप में लीन नहीं हो पाते थे। कितने अनंत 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 विकल्प चलते ही रहते, एक के बाद में दूसरा, तीसरा, चौथा, और बाहर निकल ही नहीं सकता। जिसकी भवितव्यता और काल लब्धि ऐसी पकी हो वह निकल जाता है। तुम्हारे अंदर में इस पागलपन के कारण ही एक प्रकार की तैयारी हो रही है। मुनि धर्म अंगीकार करने से पहले इस प्रकार का पागलपन होता है। पता ही नहीं चलता कितनी देर तक ये सत्संग चला, यह हिसाब नहीं चलता। एक घंटे के लिए सत्संग करने के लिए बैठते हैं और फिर हम उठ जाते हैं। इससे कुछ नहीं होता, इससे कुछ नहीं होता, क्योंकि जहां पर गिनती कर कर के सत्संग होता हो वहां साधना कहाँ, साधना कहाँ। घड़ी के कांटे देख करके इंद्रिय के विषय के भोगों को भोगने के लिए नहीं बैठते, वहां आनंद को भोगते हैं, समय की ओर ध्यान नहीं जाता। यहाँ चैतन्य की आराधना और आत्मा की साधना के लिए घड़ी पर सब ध्यान जाता है, समय पर ध्यान जाता है। हमारी जो सारी साधना है वो मशीन के साथ में ही, घड़ी के कांटे के साथ में होने वाली साधना है। इसलिए दुनिया भले तुझे पागल कहे सो पागल कहे। दुनिया की नजर में पागल होना है या सिद्धों के ज्ञान में ज्ञानी होना है। यदि मैं दुनिया की नजर में समझदार होने जाता हूं, तर्क देकर के युक्ति से मैं सत्य को, अपने को सत्य सिद्ध करने जाता हूं, उनके सामने तो मैं जीत जाता हूं, मगर अनंत केवल ज्ञानियों के ज्ञान में मैं प्रतिबिंबित होता हूं कि मैं हार गया, क्योंकि मैं अज्ञानता और मिथ्यात्व के भाव के कारण हार गया। जितना तुम एकांत में रह करके अनुभव करोगे तभी तुम्हें ये समझ में आएगा ये पागलपन आता कहाँ से है। निर्भयता, निर्भयता की वजह से पागलपन आता है। जहां भीड़ के साथ में रहता था वहां उसे अनंत अनंत विकल्प होते थे और एकांत में जंगल में चला गया। वहां कोई साथी संगी कोई नहीं है, फिर भी निर्भय होकर के अकेला रहता है, साधना करता है। कितने कितने दिन बीत जाते हैं, आहार का पता नहीं, पानी का पता नहीं, नींद का पता नहीं। अज्ञानी का हर एक कार्य बस उसी तरह से होता है। इसलिए अज्ञानी का दुनिया में कहते हैं कि अज्ञानी का कुछ भी ठिकाना नहीं है, ज्ञानी का बिल्कुल ठिकाना है। ज्ञानी का हर एक कार्य परफेक्ट और बिल्कुल अच्छी तरह से होता है। अज्ञानी का कुछ भी कार्य ठिकाना नहीं है, कब क्या हो जाए। अज्ञानी का बिल्कुल ही ठिकाना है। अज्ञानी जो करता है वो उसका पूरा ठिकाना है कि आज वो घर में बैठा है और कल वो घर में ही बैठेगा। और ज्ञानी का ठिकाना नहीं है, आज घर में बैठे कल जंगल में होंगे या फिर पहाड़ के शिखर पर होंगे या गुफा में होंगे या पता नहीं केवल ज्ञान पाकर के मोक्ष में चले जाए। ज्ञानी का कुछ भी ठिकाना नहीं है, यही तो उनकी मस्ती है। पर से किसी भी प्रकार की अब आशा न हो तब ये पागलपन आता है। कुछ लेना हो, किसी से कुछ पाना हो तो फिर ये दीवानगी नहीं आ सकती। हमें कुछ न कुछ लेना है, ख्याति चाहिए, लाभ चाहिए, प्रसिद्धि चाहिए। और ज्ञानी की मस्ती निराली है, उन्हें जगत से कुछ भी नहीं चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए। इसलिए अंतर की भावना से जहां भक्ति होती हो, बस सहज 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 सहज। इसलिए वहां याद नहीं रहता कितने दिन से आहार नहीं लिया है। मुनिराज का जो उपवास हो जाता है वो उपवास ऐसे ही तो होता है, याद नहीं रहता कब आहार लिया था, क्योंकि आत्मा की आराधना में इतने व्यस्त हो गए हैं, पता ही नहीं, देह का पता नहीं तो देह के आहार का पता क्या चलेगा।
उस समय ऐसा होगा जब तेरा हृदय वैराग्य से इतना भीगा होगा, उस समय अब समाज में लोग तुझे जहाँ जलसा करना है ऐसी जगह बुलाएंगे नहीं। तुझे शादियों में, पार्टियों में जलसा करने के लिए कोई बुलाएगा नहीं, क्योंकि तू वहां जाकर के भी उदासीन रहता है। तेरे भीतर में तू अपने को रोक ही नहीं पाता, तू चिंतन की अंतर की मस्ती में चला जाता है और तुझे वहां पर बिल्कुल सुना सुना लगता है। तो धीरे धीरे बाहर का जो संयोग है वो घटता जाता है, मित्रता भी कम हो जाती है, दोस्तों के साथ में वो जो संगति थी वो संगति भी अब कम होने लगती है। कोई तुम्हें बुलाएंगे नहीं। यहां तक कि ऐसा होगा कि घर में भी विवाद होने लगे। ये संभावना पूरी है, घर में भी विवाद होने लगे, क्योंकि रुचि एक समान नहीं है। तुम्हारे घर वाले गणित का हिसाब करते हैं, तो कितना कमाता है, कितना लाता है, क्या करता है, और उस समय तुम्हारी मस्ती चैतन्य की मस्ती है। मगर हाँ, ऐसा मत समझना कि फिर तुम चैतन्य की मस्ती के दीवाने होकर के तुम अपना गृहस्थ का व्यवहार चुक जाओ कि बस मैं तो अपने आत्मा में मस्त रहता हूं, मुझे तो कुछ याद आता ही नहीं है। तो शादी करके पत्नी को लेकर के आया है, तेरे बेटे है, बेटी है, परिवार है, तो उसकी जिम्मेदारी भी तेरी है। सिर्फ तो आत्मा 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 करके इतना बड़ा धर्मात्मा मत बन जा, क्योंकि जब तू इतना बड़ा धर्मात्मा बन जाएगा कि मुझे आत्मा ही आत्मा ही आत्मा ही प्रीतिकर लगता है और कुछ भी रुचिकर नहीं लगता, तब फिर तो घर में नहीं, फिर तो वन में मुनि होगा। हम दो काम ऐसा करते हैं, एक तो घर में भी रहते हैं और अपना व्यवहार भी चुक जाते हैं। अपने घर में रह कर के घर की जिम्मेदारी पूरी तरह से निभाना, और यदि घर में नहीं रहना है और जंगल में जाना है फिर ठीक है, फिर तो कमाई नहीं करेगा चलेगा, फिर तो धन इकट्ठा नहीं करेगा चलेगा, फिर सब कुछ माफ है, फिर तो तुझे वस्त्र का भी विकल्प नहीं आएगा तो चलेगा, फिर तो ये कि तुझे कभी विकल्प आ जाए कि ये मेरी पत्नी और परिवार है तो दोष लगेगा। मगर जिस भूमिका में हम रहते हैं उस भूमिका में, उस भूमिका के अनुरूप हमारा जीवन होना ही चाहिए। बावरा होने का मतलब यह नहीं है कि निश्चयाभासी हो जाए। बावरा हो जाता है, पागल हो जाता है, मगर वह मस्ती भीतर की है। इसलिए एक बात ध्यान रहे, व्यवहार के मामले में तो अपना पूरी तरह से व्यवहार निभाना, पूरी तरह से व्यवहार निभाना, और जब निश्चय की बात आए, अंतर की बात आए, तब अंतर की बात में तो दीवाना होना। कोई कहे, कोई कहे कि आज तुझे शादी में आना ही पड़ेगा, तो वहां पर तू पागल मत होना, ना ना मैं तो जाऊंगा ही नहीं, मेरी जीत है, मेरी पकड़ है, नहीं ठीक है मैं आ जाऊंगा। वहां पर जैसे गृहस्थ दशा में रहते हुए, परिवार के साथ में रहते हुए उस प्रकार का व्यवहार निभाना। मगर तत्व की बात आए कि राग का विकल्प आत्मा का है या पर का है, सामने वाला कहता है राग का विकल्प तो आत्मा का ही है, आत्मा का नहीं है तो किसका होगा? उसमें तो बावरा हो जाना, उसमें तो किसी की मत सुनना। इसलिए क्योंकि जो अध्यात्म का विषय है वह अनुभव का विषय है, और अनुभव का विषय है वहां तर्क युक्ति चलते नहीं है, इसलिए वहां पर पागल हो जाना। यही तो पूज्य गुरुदेव श्री kanjiswami का पागलपन था, यही तो उनकी मस्ती थी कि तत्व के लिए वे कभी भी समझौता नहीं करते थे, क्योंकि तत्व का समझौता नहीं होता, तत्व की समझ होती है, तत्व की अनुभूति होती है, और तत्व के लिए कभी मनमानी नहीं होती। तत्व सभी के लिए एक समान। बाहर के क्षेत्र में जो कुछ भी समाज में रहता है, परिवार में रहता है, मित्रों के साथ रहता है, उनका व्यवहार उस प्रकार से निभा लेना। किसी के घर पे गया है तो वहां पर उसके हिसाब से ही चलेगा। वो कहेंगे कि जूते यहां पर उतारो, चप्पल उतारो, मोजे उतारो, तो उतारना पड़ेगा। तुम ये नहीं कह सकते कि मैं तुम्हारे घर पे आकर के जूते पहन करके आऊंगा, क्योंकि मैं अपने घर में जूते पहन के ही जाता हूं। पराये के घर में जाने के लिए पराये नियमों का पालन करना पड़ता है। अब रास्ते पर हम चलते हैं, अब भारत में हम चलते हैं तो यहां पर हम बाई दिशा में चलेंगे, लेफ्ट साइड में चलेंगे। अब यूरोप में और अमेरिका में चलेंगे तो दाई दिशा में चलेंगे। ऐसा नहीं कहेंगे कि ना मैं, मेरी मर्जी, मैं जहां चलना चाहूं वहां चलूंगा, क्योंकि बाहर की जो यात्रा होती है उसमें पूरा समाज है, उसमें पूरा देश है, दुनिया है, वहां उसके नियम ही पालन करने पड़ेंगे। वहां तेरी जीत और पागलपन मत लाना कि मैं तो ऐसा ही करूंगा। जगत के क्षेत्र में जगत के नियम का पालन होता है और अध्यात्म के जगत में अनुभूति प्रमाण होती है। इस सिद्धांत को समझना है आज के इस दोहे में। इस चैतन्य की पुकार को आज हमें समझना है कि अध्यात्म के क्षेत्र में तो बिल्कुल दृढ़ निश्चय करना कि विकल्प मेरा स्वरूप नहीं है सो नहीं है।
मगर पर में तो बिल्कुल अच्छी तरह से उस भूमिका के अनुरूप वहां पर व्यवहार निभाना ही पड़ेगा, वहां अपना नहीं चलेगा। इसलिए व्यवहार के ऊपर तो समय सार में कितना वर्णन आया है, व्यवहार का ये कर, ये कर, ये कर, व्यवहार का अपनी अपनी भूमिका अनुसार व्यवहार का कितना महत्व बताया है। ये चैतन्य की पुकार सुनकर के दुख इस बात का होता है कि जीव इतना इतना कठोर निश्चयाभासी हो जाता है कि ये तत्व को ही बिल्कुल जहर बना देता है। अपने अंदर तत्व में कुछ दोष नहीं था, दूध तो दूध ही था, मगर तू साफ था, इस वजह से जहर बन गया है। इसलिए ये तत्व की बात सुनकर के कितना अंदर वितराग परिणति के तो फूल खिलने चाहिए, यहां भीतर में कांटे ही कांटे क्यों हैं? उसका कारण है क्योंकि तत्व को समझने में भूल की है, तत्व को अपनी मनमानी से हमने पकड़ लिया। जगत में रहते हैं तो जगत के अनुसार ही रहना पड़ेगा, वहां पर उसके अनुरूप ही रहना पड़ेगा। इसलिए कुछ लोग इतने जड़ हो जाते हैं, खुद भी रात्रि में पानी नहीं पीते और कहते हैं कि हम मांस नहीं खाते, दूसरे को मांस खिलाते भी नहीं। हम मांस नहीं खाते तो दूसरे को मांस नहीं खिलाते क्योंकि पाप लगता है। सही है, बिल्कुल सही है, मगर तू इतना भी जड़ मत हो जा कि तू पानी नहीं पीता और सामने किसी को ऐसी जरूरत पड़ी और तू पानी भी न पीला, पिला देना, पानी नहीं। सम्यक दृष्टि ज्ञानी धर्मात्मा खुद रात को पानी की बूंद न पीता हो, मगर दूसरे को जरूरत पड़े तो दूध भी पिला देता है। और सम्यक दृष्टि मां की ही बात करो, कोई मां सम्यक दृष्टि है, आत्मज्ञानी है, रात को पानी भी नहीं पीती, उसका दो महीने का बच्चा है और रात को रो रहा है, क्या वो उसे दूध नहीं पिलाएगी? तो दूसरे को दूध पिलाया ना उसने, उसका आत्मज्ञान छूट नहीं जाता, सम्यक दर्शन छूट नहीं जाता। क्योंकि जगत में जहां रहते हैं उसके हिसाब से उन नियमों का पालन करना ही होगा। उतनी तो मानवता उस मां के भीतर भी है जिसने अध्यात्म का कुछ भी नहीं पढ़ा है, उसमें भी इतनी मानवता है। इसलिए कहीं पर भी निश्चयाभासी न हो जाए, इस बात का ध्यान रखें।
तू बावरा हो जाना, पागल हो जाना, मगर उस पागलपन का पता तुझे ही चलता है, वो दुनिया को नहीं चलता। दुनिया के सामने तू ऐसे ही रहता है जैसे दुनिया रहती है। इसलिए तो निहाल चंद जी सौगानी जी के कपड़े देखो ने, उनका बोलना चलना देखो ने, उनका बात करने का ढंग देखो। परम कृपालु देव की तस्वीर को देखा ने, हम ववाणिया गए थे, ऐसी ही तस्वीर है जैसी सभी की। उस समय जो पहनते थे राजकुमार राजपुत्र जैसे कपड़े पहनते थे, ऐसे ही कोई सेठ, सेठ के बेटे जैसे कपड़े पहनते थे, ऐसे ही। तो जहां हम रहते वहां उस हिसाब से ही रहना है। बाहर के जगत में ऐसे ही चलेगा। अब तुम घर से बाहर निकले और स्कूटर के ऊपर यात्रा करते हो, तुम गाड़ी में यात्रा करते हो, ये यात्रा करते हो ना, अब तुम भयभीत नहीं होते, तुम्हें मंजूर है कि जो भी हो जाएगा, बस ये शरीर अनित्य है, मृत्यु आएगी तो मुझे मंजूर है। अब ट्रैफिक पुलिस वाले ने तुमको कहा कि हेलमेट किधर है, तुम कहोगे कि मैं निर्भय हूं, आत्मा अमर है, मुझे कोई डर नहीं लगता, तो वो नहीं चलेगा। वहां पर हेलमेट पहन करके ही निकलना पड़ेगा, वहां तुम्हारी मनमानी नहीं चलेगी। ट्रैफिक पुलिस पूछेगा कि सीट बेल्ट किधर है, तुम कहोगे मैं खुद भी बेल्ट नहीं पहनता, सीट बेल्ट क्या पहनूं, मैं तो कुर्ता पजामा पहनने वाला, सीट बेल्ट मैं पहनता ही नहीं। वहां ऐसी जड़ता नहीं चलती। व्यवहार में जहां रहते वहां उन नियमों का पालन करना ही होगा। मुझे भय नहीं लगता है। गाड़ी में अब तो ये नियम आ, आ गया या आने वाला है। परदेश में तो है कि ड्राइवर को ही सीट बेल्ट पहनना है, ऐसा नहीं ड्राइवर के पास में बैठा है उसको भी सीट बेल्ट पहनना है, और पीछे गाड़ी में जितने भी बैठे हैं सभी को सीट बेल्ट पहनना है। मुंबई में थोड़े दिन पहले ही ऐसा हुआ था, एक आदमी के साथ में मैं जा रहा था, अब उसने सीट बेल्ट नहीं पहना था, खुद गाड़ी चला रहा है फिर भी नहीं पहना, और पुलिस ने पकड़ लिया। तो पुलिस को कहा कि क्या जो भी बैठे गाड़ी में सबको सीट बेल्ट पहनना जरूरी है? बोले हाँ जरूरी है। अब मैंने तो पहना था क्योंकि मेरी आदत है बैठते ही सीट बेल्ट पहन लेता हूं, परदेश में उसके बिना चलता ही नहीं है। देश में तो चलो चल भी जाए, मगर आदत हो जाती है तो पहन लेते।
अब उसने कहा कि ये सीट बेल्ट का नियम यदि नियम है तो जितनी भी सिटी बस है वो सिटी बस में सभी पैसेंजरों को सीट बेल्ट क्यों नहीं पहनाते? उसकी बात भी सच्ची थी। गाड़ी में यदि सीट बेल्ट लागू होता है तो फिर बस में भी फिर बेल्ट होना चाहिए, सीट बेल्ट वहां पर भी होना चाहिए। मगर ये विवाद वहां करना नहीं था, उसे सीट बेल्ट पहनना था, नहीं पहना था तो उसका दंड दे करके वहां से निकल जाना था। झंझट में दुनिया में कहीं पर भी नहीं पड़ना, बाहर के जगत में कहीं पर भी विवाद में मत पड़ना, और भीतर के जगत में इतना दृढ़ निश्चय रखना, तभी तुम वहां पहुंचोगे। इसमें जो वाक्य का उपयोग किया है ना, वो गजब की बात है। देख क्या कहा, तो मोह को उखाड़कर सिद्धि महापुरी में चले जाना, तू वहां पर पहुंच जाना, वहां चले जाना, बीच में रुकना मत। जब तू कोई ऐसे कार्य के लिए घर से निकला है तो बीच में कहीं पर भी रुकना मत। बहुत निमित्त तुझे ऐसे मिलेंगे जहां पर फंसने की संभावना है। जल्दी से जल्दी, बस एक घंटे का समय है, अभी एयरपोर्ट पहुंचना है, तो बीच में कहीं पर भी विवाद नहीं करते। थोड़े दिन पहले ही मैंने अहमदाबाद में, मैं और मोटा भाई साथ में थे, एक आदमी को लड़ते हुए देखा क्योंकि उसका ओवरटेक किसी ने कर दिया था। वो ऐसे झगड़ रहा था कि दो एक, एक घंटे जितना वहां पर खड़े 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 इतना कि मैं गाड़ी अपनी यहां से नहीं हटाऊंगा क्योंकि तूने मेरा ओवरटेक करके तू आया तो अब मैं तेरे आगे आ गया। इतना विवाद, इतना विवाद हुआ कि वो वहां से गाड़ी नहीं हटा रहा था, पीछे इतना ट्रैफिक हो गया कि वो गाड़ी में से उतर करके बस लड़ाई झगड़ा कर रहा है। मैं तो अहमदाबाद के एयरपोर्ट पे उतरा ही था, वो इतना लड़ रहा है, हम तो दूसरी लाइन में थे, मगर लोग भी हमारे आगे के उसको देखने में मस्त थे, तो हमारी लाइन भी रुक गई थी। मगर उस समय मुझे एक विचार आया था, विचार यह आया था कि ये अराइवल में हम उतरे हैं और यहां पर यह सब झंझट चल रही है। यदि डिपार्चर में होता और फ्लाइट पकड़नी होती तो क्या ये आदमी इतनी झंझट यहां करता कि चुपचाप निकल जाता कि फ्लाइट चली जाएगी। अभी शांति है, कुछ पकड़ना नहीं है ना, मगर जाना हो तो फिर समय कम है, जल्दी से जल्दी पहुंच जाओ। एक लाख रुपए की टिकट खरीदी है, कहीं बीच में अटक ना जाओ। माफ करना, माफ करना, हाथ जोड़ जोड़ करके निकलते हैं ना। सिक्योरिटी में जब फ्लाइट का टाइम हो, डिपार्चर का टाइम हो और लेट हो गए हो तो कैसा कहते हैं कतार में आगे खड़े उनको, प्लीज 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 मैं जाऊं मैं जाऊं।
जो यात्रा करते हैं उनको पता है, क्योंकि जहां पता है कि मुझे पहुंचना है, जहां पहुंचना है तो विवाद नहीं करना, प्रेम से हाथ जोड़ करके काम निकाल लेना। ये कला जानना, वहां झंझट नहीं करना। यहां यही बात कहते हैं कि तू इतना बावरा हो जा, पागल हो जा, हठी हो जा, मगर हठी दुनिया के सामने मत हो जा, अपनी अंतर की चैतन्य की मस्ती में हठी हो जा। अपन उल्टा करते हैं, दुनिया के सामने हठी होने जाते हैं और भीतर में फ्लेक्सिबल होते हैं। मैं ज्ञायक भी हूं और राग का विकल्प भी मैं हूं, दोनों मैं हूं। मैं शुद्धात्मा भी हूं और ये घर मेरा भी है। वहां पर फ्लेक्सिबल होते हैं, वहां पर दृढ़ता लानी थी कि नहीं मैं चैतन्य ही हूं, चैतन्य ही हूं। व्यवहार बाहर का पूरा का पूरा निभाते हुए उस समय वो देखता है कि ये व्यवहार निभाने वाला मैं नहीं। व्यवहार तो निभाया जा रहा है तभी बैलेंस होगा, वरना निश्चय व्यवहार का बैलेंस टिकेगा कैसे? जगत में कहीं पर भी विवाद नहीं करना। जो आया वो जाने वाला है, इतनी जागृति के साथ में, और जो गया सो गया। ये परम कृपालु देव की मस्ती है, जो गया सो गया, मेरा कुछ भी नहीं गया। ये जागृति। इसलिए वहां तो इतनी दृढ़ता लाना, ये देह के परमाणु ऐसे ही ऐसे ही ऐसे ही चैतन्य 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 चैतन्य, ऐसी ही चैतन्य की मस्ती देह के परमाणु में ये जागृति रहे। एक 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 अंग भी आत्मा का कम नहीं हुआ। ज्ञानी को भी ऐसा हो, सम्यक दृष्टि को नरक में नारकी हो ने तो नारकी के शरीर के टुकड़े टुकड़े हो जाए, नारकी के शरीर के टुकड़े हो जाए तो भी सम्यक दृष्टि को ऐसा लगता है। हमारी तो खाली एक उंगली कट जाए, उंगली क्या थोड़ा सा भाग यहाँ से कटता हो और खून निकलता हो तो लगता है कि मेरा कुछ चला गया। वो मेरा वाला भाव उसमें है कि ये खून की बूंद टपक रही है, वो मेरा खून है। इसलिए तो एक आदमी के शरीर पर मच्छर बैठा, उसने उस मच्छर को ऐसे ही जाकर के हाथ लेके गया, मगर उड़ा दिया, मारा नहीं। इसलिए नहीं मारा क्योंकि उसने कहा मच्छर के अंदर मेरा खून था। अपन कहते ना बेटे में मेरा खून है, बाप का खून बेटे के अंदर है, ऐसे ही वो मच्छर के अंदर मेरा खून था, उस मच्छर को भी ना मारा। वो मोह वहां तक पहुंच गया कि वो मच्छर भी मेरा है क्योंकि उसके अंदर खून मेरा है।
वह जो मोह का भाव है, उस मोह के भाव को तो उखाड़ दे। ये दृढ़ता, जो गया सो गया, बस उसमें मेरा कुछ भी नहीं गया। ये जागृति, ये चैतन्य की मस्ती लाना, इतना दृढ़ निश्चय करके। अहमदाबाद में थोड़े दिन पहले ही मैं एक साधक को मिला, उन्होंने मुझे कहा कोई भी व्यक्ति मेरे पास में पैसा लेने के लिए आता है ना, पड़ोसी कभी मैं मना नहीं करता, दे देता हूं। पड़ोसी को जरूरत पड़े तो पैसा देता हूं मैं। उसने कहा कि दस हजार रुपये दो, मैं दे, मैंने दे दिया। बोला क्या बात है। मगर उसने कहा कि मेरा नियम है कि कोई भी पड़ोसी हो, रिश्तेदार हो, उनको मैं दे देता हूं, मगर एक शर्त है कि वो जब वापिस देने के लिए आएगा तो मैं वापिस कभी नहीं लेता। दस हजार रुपये उसने मांगे, मैंने दस हजार दे दिए। बस थोड़े दिन के बाद मैं आया था वो वापिस देने के लिए, मगर मैंने लिए नहीं। मैंने बोला ये ऐसा क्यों किया आपने, जानबूझ करके? वो जब सामने से देने के लिए आ रहा है तो भी दस हजार वापिस नहीं लिए। उसने कहा मुझे अच्छी तरह से पता था कि दस हजार ले लेता तो फिर थोड़े दिन के बाद में पचास हजार लेने आता, इसलिए पहले से ही दस हजार लेने का ही नहीं कि दोबारा आए नहीं मांगने के लिए, वहीं पर ही उसको रोक दो। मगर भारत में दस के बाद में पचास लेने के लिए भी आ सकते हैं। मैं बहुत बार ऐसी साधकों की कसौटी करता था, रिश्तेदारों में भी ऐसी कसौटी करता था। गांव में यहां पर जब लोगों को पूछता कि कोई जरूरत हो तो बताना, लोग कहे हाँ जरूरत है। बोले कितनी जरूरत है? बोले तीन हजार रुपये की जरूरत है। तीन हजार की जरूरत है, ले भाई तीन हजार ले ले। फिर मैं जानबूझ करके उनको पूछता कि तीन हजार इनफ है ना, ज्यादा तो जरूरत नहीं थी ना। तो उसको लगता है अरे यार तीन के बदले में पांच बोल दिया होता तो अच्छा था। मैं जानबूझकर ऐसा बोलता कि तीन में हो जाएगा ना काम। बोले वैसे तो हो जाएगा, लेकिन किंतु परंतु बट, ये मोह का भाव, ये लोभ का भाव अंदर से ही अंदर से पनपता रहता है। और ज्ञानी हर एक किसी को आंखों से देख के ही पहचान लेता है।
इसलिए तो पता चल जाता है ज्ञानी को, इसने पाया, इसने पाया, इसने पाया, इसने पाया, इसने पाया, किस किस ने पाया है उनको देख करके ये पहचान लेते हैं कि उसका मोह का भाव पिघला या नहीं। और मैं अत्यंत आनंदित हूं हे चैतन्य परमात्मा आपको मिलकर के। यही तो तुम्हारी दीवानगी है, यही तो चैतन्य की दीवानगी है कि तुम तैयार हो, तुम कैसे भी करके तुम तैयार हो गए हो। ये सुनने के लिए, ये मानने के लिए तुम तैयार हो गए हो कि मैं चैतन्य ही हूं बस, और कुछ भी नहीं, मैं चैतन्य ही हूं। नहीं तो तुम्हें कितने कितने, कोई भी प्रलोभन नहीं, कोई भी तुम्हारे सामने कोई आशा अपेक्षा कुछ भी तो नहीं है। हमारे बीच में लेन देन क्या है? दीवाने हो जाओ, दीवाने हो जाओ, दीवाने हो जाओ, जिसका कुछ भी अगले समय का कुछ भी पता नहीं, कल का क्या है मुझे नहीं पता। यही तो। और उस समय जो शांति, उस समय जो आनंद था, वह आनंद निराला था। अभी दो दिन पहले ही जब ज्ञान दीपकों का चैतन्य कनेक्शन का जो सेशन था, उस समय कहा था ने कि मैं मुंबई गया, मुंबई से जब फिर एक साल के बाद में तो अठहत्तर हजार रुपये आने लगे हर महीने के, फिर धीरे धीरे महीने के दो लाख, तीन लाख, अरे चार चार लाख रुपये आते थे। सुबह ऐसे क्लास लेने के लिए जाता तो शाम को चालीस पचास हजार रुपया लेके आता था। रोज ऐसे जाता था तो शाम को ऐसे लेके आता था। इतने लोग दीवाने हो गए थे मुंबई में। और यहां पर Umarala में दया दान धर्म चलता रहता तो हर महीने बैंक में एक हजार रुपये रखता था। आज भी मेरे पास में बैंक का स्टेटमेंट है, एक हजार रुपये रखता था। और उसमें जो शांति थी, क्योंकि अंदर से ऐसी मस्ती थी कि कल की चिंता नहीं करनी है, कल क्या होगा। आज मुझे बहुत से लोग कहते हैं आपने थोड़ा विचार किया होता अपना, थोड़ा बैंक बैलेंस सेव कर लिया होता, बचा के रख लिया होता, कुछ भी काम में नहीं आता। तुम्हारा भाग्य, तुम्हारी किस्मत, बस तो बिल्कुल सहज हो जा, सहज हो जा। निर्विकल्प अनुभूति भी तो ऐसे ही है। जब पहली बार होती है तब कुछ भी नहीं चाहा, कोई भी मोह नहीं था, मोक्ष में जाने का भी मोह नहीं रहा।
तभी तो कृपालु देव कहते हैं यहां पर ही तू छो मोक्ष स्वरूप ऐसा अनुभव होता है। मैं स्वयं ही मोक्ष स्वरूप हूं, ऐसा अनुभव होता है। कर तो आज का ये बोध जो है, ये मुनिवर राम सिंह बावरा होने को, पागल होने को कहते हैं कि तू पागल हो जा, तेरा ध्यान न जाए। हे जीव, लोग तेरे को हठीला हठीला कहते हैं, कहेंगे ये चैतन्य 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 क्या लगा के रखा है, लोग ये कहेंगे, मगर फिर भी उसकी चिंता तू मत करना। चैतन्य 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 चैतन्य, ये दिन रात चैतन्य चैतन्य कहते हैं। थोड़े दिन पहले एक वीडियो हमने भेजा था, वो पूर्णिमा के चांद का, त्रिशला माता का, कि तो उसमें पूर्णिमा का चांद का वीडियो था। किसी ने मुझे मैसेज भेजा कि ये क्या लगा रखा है, कभी-कभी पूर्णिमा के चांद का भी आनंद उठा लिया करो। हर बार हर किसी में बस सीधा नदी बहती है तो उसमें भी चैतन्य घुसा दिया, सूरज का उदय होता है, अस्त होता है, उसमें भी चैतन्य घुसा दिया। आप हर एक बात में चैतन्य चैतन्य ही घुसा देते हो। कभी-कभी जिंदगी का भी मजा लिया करो। लोग कहेंगे कि हर एक बात में चैतन्य क्या, मगर उस समय तुम्हारे विचारों में यही चलेगा, तुम रोक नहीं पाते हो। तुम्हारी धारा ही चैतन्य की इस, इस चैतन्यमय ही हो जाती है कि तुम रोक ही नहीं पाते। जहां जहां, इसलिए तो मुनिवर राम सिंह कहते हैं, जहां जहां देखो वहां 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 ज्ञान ही जानने में आते। तो ऐसा बावरा हो जा कि दुनिया कहे कि सामने देख, मगर तू मानने को तैयार नहीं। दुनिया कहे कि देख सामने पहाड़ है, और तू बावरा हो गया कि पहाड़ नहीं है, यहां तो ज्ञान है। देख सामने सागर है, तू कहता है कि सागर कहाँ है, यहां तो ज्ञान है। क्योंकि सामने देख, सामने ये दिखाई दे रहा है, और तू कहता है कि दिखाई दे रहा है नहीं, ये ज्ञान अनुभव में आता हुआ दिखाई दे रहा है। यह ज्ञान अनुभव में आता हुआ दिखाई दे रहा है। ये मानता, मानना, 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 ये तेरा अनुभव प्रमाण से, ये अनुभव प्रमाण से तू स्वीकार करता है, ये अनुभव प्रमाण से तू उसका स्वीकार करता है।
यह जो अनुभव प्रमाण से स्वीकार करता है, यही पागलपन है, यही पागलपन है। ये जो अनुभव में आता हुआ मुझे दिखाई देता है, अनुभव में आता हुआ मुझे दिखाई देता है, यह ज्ञान ही तो अनुभव में आता हुआ दिखाई देता है। इसलिए जो वस्तु यहाँ पर जीभ पर जिस आकार में, जिस आकार में वो पदार्थ है, लड्डू है, गोल आकार का है, मगर गोल आकार है वो चांद जैसा, वह सूरज जैसा, वह पृथ्वी जैसा, कि जैसे दुनिया का गोल नक्शा है, ऐसे ये दुनिया का गोल नक्शा, और वो लड्डू का आकार भी ऐसा है, दुनिया का नक्शा भी ऐसा ही गोल आकार का है। और उसके ऊपर ही यहाँ पर भारत है, यहाँ पाकिस्तान है, यहाँ अफगानिस्तान है, पूरा लड्डू के ऊपर ही वह नक्शा बना दिया गया। और उस लड्डू को तूने उठाया। मैं तुझसे कहता हूँ, वो जो तुझे भाव बताता हूँ उस भाव को तू समझ, क्या होता है पागलपन। समझना सूक्ष्म है, सूक्ष्म है, ध्यान से सुनना कि उस लड्डू के गोल लड्डू है, उसके ऊपर दुनिया का नक्शा है। अब तूने लड्डू लिया और तूने यहाँ पर, यहाँ पर तूने मुंह में रखा, और सामने जो व्यक्ति है उसे उस नक्शे में भारत भी दिखता है, पाकिस्तान भी दिखता है, उसे पूरी दुनिया के सभी देश दिखाई देते हैं। वो व्यक्ति तुझे कहता है कि अरे तू तो पूरी दुनिया को निगल गया, खा गया, तू तो पूरी दुनिया को अपने अंदर पेट में ले गया, तूने दुनिया को चख लिया या नहीं चख लिया। मगर अब वो लोग तुझे यही कहते कि तूने दुनिया को खा लिया, दुनिया को खा लिया, मगर तू, मैंने लड्डू को खाया है। क्यों? क्योंकि वो तेरा अनुभव हुआ है, मीठे रस का अनुभव हुआ है। वहां बादाम है, वहां घी है, वहां शक्कर है, जो भी पदार्थ उसमें मिले थे, तू कहता है कि मैंने लड्डू का स्वाद चखा है। तो दुनिया की दृष्टि में उसी आकार में दुनिया ने कल्पना की थी। दुनिया ये कल्पना करती है कि वहां पर ये दुनिया का नक्शा है या दुनिया का आकार है, और तेरा रस वहां अनुभव में आता है, क्योंकि तू अभेद होकर, तू जीभ से वह देख अनुभव करता है कि यह लड्डू है, और वो आंख से देखते हैं कि यह दुनिया का नक्शा, ये दुनिया पूरी यहां पर है। वास्तव में वहां पर दुनिया है ही नहीं, मगर स्वाद वहां पर है जिसका अनुभव तुझे हो रहा है। क्योंकि देखने में अभेदता नहीं होती, स्पर्श करने में और चखने में अभेदता होती है। इसलिए तो देखना और छूना ये अलग-अलग है। छू लेने में अभेदता है, इसलिए पर्याय द्रव्य में अभेद होती है।
फासला नहीं रहता। देखने में फासला हो सकता है, अनुभूति में फासला नहीं होता। देखने में दूर, चांद भी दूर से दिखाई दे सकता है, सूरज भी दूर से दिखाई दे सकता है, तारे इतने दूर दूर दिखाई दे सकते हैं, मगर अनुभूति के लिए स्पर्शना चाहिए। और ये लड्डू जो तुझे जीभ पर आया वह तुझे स्पर्शना तुझे हुई, उसका अनुभव हुआ है। जिसका अनुभव होता है बस वही है अनुभव हो। अनुभव से ही फिर तेरे अंदर वो बावरा जो पागलपन आएगा वो अनुभव से आएगा। मैं नहीं मानता कि यहाँ कोई ज्ञेय है, यहाँ ज्ञान ही ज्ञान है, मैं नहीं मानता, क्योंकि मेरा अनुभव है यहाँ पर ज्ञान ही अनुभव में आ रहा है, ये ज्ञान ही अनुभव में आ रहा है, ज्ञान ही अनुभव में आ रहा है। तब वो कहेगा, तब दुनिया कहेगी ये पागल हो गया, इसको डॉक्टर के पास लेके जाओ, ऐसा। इसलिए अज्ञानी की नजर में ज्ञानी पागल हो गए, अज्ञानी की नजर में ज्ञानी पागल हो गए। मगर इस कारण से तू ऐसा मत समझना कि यदि तू सचमुच पागलपन कर रहा है और दुनिया तुझे पागल देखती है तो उस भ्रम में मत रहना कि मैं ज्ञानी हो गया हूं। कभी-कभी ऐसा भी लगता है कि मैं पागलपन करता हूं और सचमुच पागलपन हो, वो ज्ञानी का नहीं अज्ञानी का ही पागलपन हो। मगर मुनिवर रामसिंह का ये दोहा पढ़ने के बाद में ऐसा भ्रम भी हो जाए कि बस मैं तो ज्ञानी हूं, क्योंकि ज्ञानी पागल हो सकते हैं। वो पागलपन जो है वो अनुभूति का पागलपन है, वो बाहर की क्रिया और हरकतों का पागलपन नहीं है, वह अनुभव का पागलपन है कि मुझे ज्ञान ही अनुभव में आ रहा है, तुम चाहे जो कुछ भी कहो मैं नहीं मानूंगा। ये अनुभूति मुझे स्वयं की हो रही है। आज ये मुनिवर रामसिंह इस अनुभूति का स्वरूप जो कहते हैं कि दुनिया तुझे हठीला हठीला कहे तो भले कहो, क्षोभ मत करना, तुम मोह को उखाड़ कर सिद्धि महापुरी में चले जाना। आज पागलपन का ही ये दोहा था, दोहा था, दोहरा नहीं था पागलपन का। पागलपन का ही ये दोहा था जो अंदर से इतना दृढ़ निश्चय कराने के लिए बहुत उपयोगी हो सकता है। मैं क्या करूं, कोई मुझे समझने वाला ही नहीं मिलता, कोई मुझे समझता नहीं है। जो मैं सोचता हूं मुझसे सामने वाला अलग ही सोचता है, उल्टा ही सोचता है, मैं क्या करूं।
दोष मेरे अंदर इतना भरा पड़ा है, वरना मुझे ऐसे निमित्त क्यों न मिले। हर बार यही देखना कि ये मेरे ही कर्म है। पत्नी खराब नहीं है, बच्चे खराब नहीं है, मैं इतना पाप के कर्मों के मैल से यहां पर बंधा हुआ हूं कि मेरे ही कर्म के फल को मैं भोग रहा हूं। इसलिए कभी भी दूसरे के ऊपर दोष देने की वृत्ति ही नहीं उठती। आज ये पागलपन का ही प्रयोग करना है। चाहे दुनिया तुझे बावरा कहे तो कहे, अठीला कहे तो कहे, यदि मैं चैतन्य ही हूं, इसलिए परम शुद्ध निश्चय नहीं का विषय है, वह एकांत का विषय है, वह सम्यक एकांत है। वहां अनेकांत नहीं लेना। मैं थोड़ा तो शरीर हूं, थोड़ा आत्मा हूं, थोड़ा तो अशुद्ध हूं, थोड़ा शुद्ध हूं, ऐसा वहां नहीं लेना। यहां तो यही कि शरीर से जुदा ही हूं और शुद्ध ही हूं, ऐसा एकांत लाना, उसको यहां पर हठीला कहा है। मैं ज्ञायक ही हूं, ज्ञायक ही हूं और ज्ञायक ही हूं, ये जो ही वाला भाव है, वो ही वाले भाव को ही हठीला कहा। करेंगे आज प्रयोग। देखो, उपयोग को सूक्ष्म करना होगा। तरंगों के ऊपर ही यदि तुम तैरते रहोगे तो भीतर में जो मोती है वह मोती नहीं मिलेगा। अद्भुत जो राज है वो गहराई में ही छुपे होते हैं। इसलिए ये प्रयोग से पहले उपयोग को तो सूक्ष्म कर। जितना उपयोग सूक्ष्म होगा उतना ही मार्ग सहज हो जाएगा। सूक्ष्म उपयोग से द्रव्य को ग्रहण करने के लिए दृष्टि भी उतनी ही सूक्ष्म चाहिए।
सुई के छेद में से धागे को पिरोने के लिए दृष्टि सूक्ष्म चाहिए, क्योंकि धागा भी इतना सूक्ष्म है और सुई का छेद भी इतना छोटा है और उसमें धागा तो और सूक्ष्म दृष्टि चाहिए। ऐसे ही पर्याय को अपने उपयोग को अंदर ले जाना है तो सूक्ष्म कर, सूक्ष्म का भाव थोड़ा समझ ले। ऐसे निमित्त जहां पर मेंढक की तरह उपयोग चंचल होकर के भटकता हो, उसका नाम है ऊपर ऊपर तैरने वाला उपयोग। ऊपर ऊपर से तैरने वाला उपयोग। राग से, विकल्प से उपयोग को अलग देखकर, उपयोग को अलग देख करके, तो जो जानना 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 जानना, तो उन दोनों को, दोनों के बीच में विभाजन करके फिर उपयोग को यहाँ सूक्ष्म करके ले जा। कैसे? इसे देख। जैसे ही तेरा ध्यान गया, जैसे ही ध्यान गया, कमरे के अंदर तू प्रवेश करता है, कमरे में आते ही तूने कोई वस्तु देखी तो पहले ही तुझे लगी है प्यास, और कमरे में पानी है, वहाँ पर टेबल भी है, वहाँ पर थाली भी है, गिलास भी है और पानी भी है। जैसे ही तेरा ध्यान पानी पर गया, उसे कहते हैं उपयोग तेरा पानी पर गया। मगर उपयोग पानी पर ही क्यों गया? वहाँ तो और भी बहुत कुछ था। तो कहते हैं कि राग का भाव उस समय उसमें जुड़ा हुआ था। राग के साथ में जो उपयोग, ये दोनों का जुड़ना हो तो जिसमें राग होता है उपयोग वहां पर जाकर के फिर स्थिर होता है, फिर वो पानी में टिक गया। ऐसे ही होता है कि लड़का लड़की को देखने के लिए गया, अब वहां पर लड़की के पूरा परिवार वहां सामने है, मगर लड़के का उपयोग उस लड़के में ही क्यों है? क्योंकि जहां राग है, जहां राग है तो उपयोग वहां पर जाकर के फिर राग के साथ में। अब दोनों को अलग कर कि राग जो है वह राग का स्वभाव बिल्कुल जड़ है, आकुलता है, राग का स्वभाव वह दुख है, और उसका इस उपयोग के साथ में जो मात्र जानना जानना जानना, उसके साथ में रिश्ता नहीं है, ऐसा वह राग उपयोग से अलग है। तो पहले दोनों को अलग कर, राग और उपयोग को अलग कर माने उसका विचार करते करते, चिंतन करते करते तू फासला देखता जाएगा। जितना ये दोनों के बीच में फासला देख सके उतना देख। फिर जो उपयोग अलग है, सूक्ष्म उपयोग है, सूक्ष्म उपयोग जिसका स्वभाव मात्र जानना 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 जानना, और बैठना नहीं हो। पक्षी का उड़ना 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 और डाली पर बैठना नहीं। तो केवली भगवान का केवल ज्ञान कैसा होता है कि राग वहां नहीं है, पानी पीना है ऐसी इच्छा और फिर पानी को जानना ऐसा नहीं है, वहां सहज पानी जानने में आ जाता है, राग नहीं है। अब वो जो ज्ञान है जानना, वह ज्ञेय के ऊपर बैठता नहीं है, इसलिए डाली के ऊपर जो पक्षी बैठता नहीं हो और फिर भी उड़ता रहता हो, ऐसे ही इसको तो देख। ज्ञान ऐसा है, जानना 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 ऐसा है जो ज्ञेयों के ऊपर बैठता ही नहीं है। तब तो अलिप्त अनुभव करेगा किसके साथ कि कहीं पर भी तू यहां नहीं है, तब तुझे लगेगा ही नहीं कि ज्ञान कमरे में होता है, ज्ञान भारत में होता है। और जितना फासला देखेगा वहां का, उतना ही अपने से अभेद अनुभव करेगा। तब तू स्त्री नहीं रहेगा, पुरुष नहीं रहेगा। ये चैतन्य, ये चैतन्य, ये चैतन्य ऐसी ही अनुभूति है। अब भेद हो गया, तूने ज्ञेयों के ऊपर ये ज्ञान बैठता नहीं है, ऐसा तूने देख लिया। ज्ञेयों का गुलाम होकर के उसे उसका अवलंबन लेना पड़े, जैसे पक्षी को एक लाठी के सहारे चलना पड़े।
वो पक्षी किस काम का, वो पक्षी किस बात का? पक्षी तो वह कि जो अपनी पंखों से ही उड़ता है। ऐसे ही ये देख के जानना जानना जानना, ये ज्ञेयों पर बैठता नहीं है और ये यात्रा अंदर ही अंदर होती है। वहां स्पेस को तू देखता है कि देख, देखो निकला पक्षी पूरब से पश्चिम जा रहा है। यहां स्पेस को नहीं देखना है, यहां पर जानने के परिणमन को देखना है। अंदर ही अंदर जो ट्रांसफॉर्मेशन चल रहा है, जानना जानना जानना, इसी का नाम मॉडिफिकेशन है, यही परिणमन है। जानना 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 जानना, और जितना इसके साथ में तू अभेद हो सके उतना अभेद होने का प्रयोग कर, ये प्रयोग कर। सार आज के इस सत्संग का और आज रात्रि में सोने से पहले प्रयोग का सार इतना ही। तुम लोग करते हो या नहीं करते मुझे नहीं पता, मगर आज रात्रि में ये प्रयोग करना, ये कि बस ज्ञान जो है ये ज्ञान ज्ञेयों पर बैठता नहीं है, जैसे पक्षी डाली पर बैठता नहीं है, डाली को लेकर के उड़ता नहीं है, ऐसा ही मैं ज्ञान स्वरूप हूँ। आपका ये प्रयोग सफल हो, ऐसी मैं भावना भाता हूँ। आप समस्त ज्ञान दीपकों को, हठीले ज्ञान दीपकों को विशेष रूप से प्रणाम करता हूँ। प्रणाम। chaitanya chaitanya chaitanya.
अहो अहो श्री सदगुरु करुणा सिंधु अपार, इस पामर पर प्रभु किया अहो अहो उपकार, अहो अहो उपकार। देह सहित जिनकी दशा वर्ते देहातीत, ज्ञानी के चरण में हो वंदन अगणित, हो वंदन अगणित, हो वंदन अगणित, हो वंदन अगणित।